हलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक टो माई चैनल, मैं हूँ पुजा सिंग, पुजा स करने चैनल में आप सब कर सागत है आज के अपने इस वीडियो में मैं आपके लिए एक जरूरी टॉपिक लेके आई हूँ जो कि आजकल बनी हुई है ये प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम पता है क्या है आपको, वो है नींद ना आने की प्रॉब्लम आजकल हर कोई लेट नाइट तक जगता रहता है और बोलता है कि हमें तो नींदी नहीं आती है, हम कैसे सो जाएं दो बज जाते है, तीन बज जाता है, किसी की सुवेश चार बज जाती है, उसके बाद सोता है कोई तो ऐसी प्रॉब्लम को आप कैसे दूर कर सकते हैं, मैं आपको अपने इस वीडियो में बताऊंगी आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ी सी रूटीन में आपनी जो है थोड़ी से चेंज लाना है, जिसके लिए मैं आपको कुछ ज़ोई टिप्स दूंगी, जिसको आप फॉलोग करेंगे तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है कुछी दिनों में दूर हो जाएगी सबसे पहले चीज़ आपको क्या करना है, सुबह आपको जल्दी उठने की आदर डालें, इतनी जल्दी उठो के पांस बजे उठे चार बजे उठे और वाग पे जाए, टेहनले की आदर डाले, प्रणायाम करे, एक्ससाइस करे, योगा करे, ध्यान करे, इन सब चीजों से क्या होगा जो आपके जो यह प्रॉब्लम में दूर हो जाएगी यह अपनी रूटीन में जरूर लाए और ट्राइ करके देखे इससे आपकी बॉड़ी जो है एक्स्ट्रा इनर्जी भी आईगी आपकी बॉड़ी के अंदर ऐसा नहीं है कि यह सिर्फ उन लोग के लिए ही है जो जिनको नींद नहीं आती है आज जो नॉर्मल इंसान है वो भी अपने रूटीन में चेंज जरूर लाए कि जोरी डेली आप वाक पे जाए जो की सहत के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है दूसरी चीज यह कि जितना हो से कि आप खुद को स्ट्रेश से दूर रखे कुद को खुश रहने की कोशिश करें जितना हो से कि खुश रहें चोड़ी चोड़ी चीज़ों में भी खुशिया रूंड़ें जिससे हमें किसी से खुशी मिलती है आप ये पूरी कोशिश करें तो जितना हो से कि आप खुश रहें जिससे कि आपके जो दिमाग आना वो आपको जो कोई टेंशन नहीं होगी कुछ एक्स्टा आप सोचेंगे नहीं जिसे आपको जो नीन देना बहुत अच्छे आएगी तिसरी चीज जो आपको करनी है वो है आपको एक कप गरम दूद में अधर चमच जो है ना दाल चिनी का जो पॉडर हथा है न उसको आपको मिक्स करके पीना है कम से कम एक बार तो पिए उसको नहीं तो दो बार कम से कम सुपर जाम पिए जिससे आपकी जो यह प्रॉब्लम है ना नींद ना आने की यह दूर हो जाएगी चौती चीज़ यह कि आपको रोज रात को सोने से पहले आपको एक कप गरम दूध में एक चमच जैफल का पाउडर होता है जो नो उसको आपको मिक्स करके पीना है जिससे आपकी जो यह प्रॉब्लम है ना कुछी दिनों में दूर हो जाएगी आपको एक गलास गरम पानी में आपको एक चमच सौफ को मुबाल करके पीना है कम से कम दिन में दो बार दिन में दो बार आप इसका आकर सेवन करते हैं ना तो आपकी जो यह प्रॉब्लम है ना निंद आने की कुछी दूरों में ना बिल्कुल दूर हो जाएगी कीवी हो गया केला हो गया काबली चुना हो गया यह सब जो चीज़ें होती है ना नेंद लाने के लिए बहुत ज़्यदा फाइदे मंद होती है अगर आप इसका सेवन रात को करते है ना तो आपको जो नेंद है ना बहुत अच्छी आईगी तो पको पकामी द फोचीया इसे होते है जो कि ज़्यादा फाइदे मुंद्र होते है अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होते है तो इस सेमन कर सकते हैं तो आप इससेमन करके देखे। आपकी उप्रॉब्लम मे कुछी दिनों दोर हो चांगी और जितना हो सके ध्यान रखने वाली बाते जो मैं आपको बताएं जो हारी हूँ वो बताए क्या कि रात को सोने से पहले जब आप खाना खाते हैं खाना खाने के बाद कुछ टाइम टहली के आदर डाले आप टहलेंगे कुछ टाइम तो क्या अगर जो आपकी पाचन सकती है न वो भी सही रहेगी खाना अच्छी से पचेगा और आपको नीद भी बहुत अच्छी आएगी रात को सोने से पहले आप फोन का यूज तो बिल्कुल भी ना करें जितना हो से कि उतना फोन को अवाइड करें खुद को फोन से थोड़ी से डिस्टेंस पर रखें क्योंकि उसमें से रडियेशन निकलती है जो कि हमारी सेहत के लिए नुकसान दायक होती है बहुत जाता तो इन ट्रिप्स को फॉलो करें आप जिससे आपकी जो नीन दना आनी की प्रॉब्लम है न वो कुछी दिनों में दूर हो जाएंगी आपको यह मेरे वीडियो अच्छे लगी तो मुझे लाइक कर सकते हैं अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरे वीडियो अप्लोड करूँगी आपकी पास वो वीडियो सबसे पहले आएंगी मैं आपको हमेशा काम की बाते बताती हूँ अगर आपको यह मेरे बाते इंपॉर्डन लगती है आपको लगता है कि मैं आपके लिए कुछ काम की बाते बता रही हूँ तो मेरे वीडियो को आप सिस्क्राइब कर सकते हैं मेरी वीडियो को लाइक करें मेरी चैनल को सिस्क्राइब करें तो thank you so much next वीडियो मैं हमेशा अप्लोड करती रहोंगी जो भी say health related हो beauty related हो कोई भी ऐची टॉपी होगी न मैं हमेशा अप्लोड करती रहोंगी जो कि आपकी काम की होंगी हमेशा फाइदे मन होंगी नुकसान दाएक होगी किसी चीज से नुकसान होगी तो मैं वो आपको सबसे पहले बताऊंगी कि आपको ये चीज नहीं करनी है तो thank you so much bye bye